हाँ तो दोस्तों अगला पॉइंट आता है, अ, अगला पॉइंट क्या आ रहा है, जल्दी जल्दी बोलो ना। ये आ रहा है आपका where company used for fraudulent purposes. अगर फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए कंपनी को इस्तेमाल किया जाएगा तो आप बताओ कोर्ट किसको लाइबल करेगा, कंपनी को या उन लोगों को जो फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं? ऑफ कोर्स उन लोगों को जो फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे इसमें एक आता है सत्यम केस। सत्यम के केस में कई हजार करोड़ के फ्रॉड हुए थे। तो इस केस में जब कंपनी में फ्रॉड हुए तो कोर्ट ने देखा भैया ये फ्रॉड किए किसने हैं, तो पता चला ये फ्रॉड किए हैं राजू रामालिंगम और उसके ब्रदर ने। तो कोर्ट ने किसको जेल भेजा? राजू रामालिंगम को भेल-, जेल भेजा और उसके ब्रदर को जेल भेजा और उनकी कंपनी की भी बिकवाली करा दी। जब कंपनी को फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा तो कोर्ट उन लोगों को लाइबल करेगा जो कंपनी को फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। Hence the concept of separate legal entity of the company will come to an end. Done it. यानी कि court will make liable to those person who are using the company for fraudulent purpose. Okay, पढ़िए इसे ध्यान से। फिर अगला क्या आता है, वे, अ, एक आता है कॉर्नर्स वर्सेस कॉर्नर्स वाला केस, जिसमें where company is use to, uh, work against public policy. जैसे पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट काम करने के लिए अगर कंपनी को इस्तेमाल किया जा रहा है तो वहां पर भी कोर्ट क्या करेगा, वहां पर कोर्ट क्या करेगा बताइए बताइए बताइए। कोर्ट लिफ्ट करेगा कॉर्पोरेट वेल को और उस केस में उनको लाइबल करेगा जो अपोज टू पब्लिक पॉलिसी काम करने के लिए कंपनी को इस्तेमाल कर रहे हैं। मान लीजिए मैंने आपको, आप कंपनी के ऑफिसर थे, मैंने आपको 2 लाख रुपए दिए, मैंने कहा जाओ इनकम टैक्स में केस करा के लाओ। कंपनी का, कंपनी की लाइबिलिटी आई हुई है लगभग 20-25 लाख की या 50 लाख की टैक्स लाइबिलिटी आई हुई है, आप उसे छुड़वा के लाओ। आप वहाँ पे रिश्वत खिलाते हुए एकदम, अ, गए और वहाँ पे पकड़े गए। अब पकड़े गए तो जेल तो आपको ही जाना पड़ेगा, जबकि काम आप कंपनी का कर रहे थे। यानी कि कंपनी को जब अपोज टू पब्लिक पॉलिसी के लिए इस्तेमाल किया गया तो जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उनको लाइबल किया जाएगा। The concept of separate legal entity come to an end. पढ़िए।